नमस्ते बच्चों, अभी तक हम लोगों ने Abhigyanshakuntalam के द्वितीय अंक को प्रारंभ करके उसके तीन श्लोकों का अध्ययन कर लिया है। अब इसके आगे मैं शुरू करती हूँ कि विदूषक कह रहा है, राज्ञो मुखम विलोक्य, राजा के मुंह की ओर देख रहा है वो और कह रहा है कि अत्र भवान किमपि हृदय कृत्वा मंत्रयते। तो अत्र भवान, यहाँ पर आप क्या करते हुए नजर आ रहे हैं मुझे, किमपि हृदय कृत्वा मंत्रयते, मुझे कुछ मन ही मन में सोचते हुए नजर आ रहे हैं। अरण्ये मया रुदितम आसीत, ये जो मेरा रोने का काम था या मैं आपके सामने जो कुछ निवेदन कर रहा था वो सब मैंने बेकार ही में आपको कहा, और जिससे मुझे ये लग रहा है कि अब मुझे वो बात आपको नहीं कहनी चाहिए थी। राजा सस्मितम, राजा कह रहा है मुस्कुरा करके कि मन्यत, और क्या, अर्थात आपको ये बात मुझे नहीं कहनी चाहिए थी। क्यों? क्योंकि राजा का मन तो कहीं और पर चला गया था, किसी अन्य स्थान पर केंद्रित था। तो राजा कह रहा है कि हाँ, ये चीज़ आपको नहीं कहनी चाहिए थी मुझे। अनतिक्रमणीयम में सुहृत वाक्यम इति स्थितो अस्मि, मैं क्या हूँ, मैं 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 सुहृद वाक्यम, जो मेरा मित्र है उसकी बात का उल्लंघन, अनतिक्रमणीय यानी उल्लंघन नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए स्थितो अस्मि, मैं यहीं पर रुक गया हूँ, स्थित हो गया हूँ। तो विदूषक, विदूषक कह रहा है कि चिरंजीव, आप चिरंजीवी होइए, ऐसा कह कर के वह इति गंतुम इच्छति, जाने की इच्छा करता है। तो राजा, राजा उसको कहता है कि वयस्य, हे मित्र, तिष्ठ, थोड़ी देर के लिए तुम रुक जाओ। सावशेषम में वचः, मेरी जो बात है वह अभी पूरी नहीं हुई है, अवशेष है, बची हुई है, इसलिए तुम यहीं पर रुक जाओ। तो विदूषक कह रहा है आज्ञापयतु भवान, तो हे राजन आप मुझे आज्ञा दीजिए। तो राजा विश्रांतेन भवता ममा अपि एकस्मिन् अनायासे कर्मणि सहायेन भवितव्यम्।
तो वो कह रहा है विश्रांतेन भवता। राजा ने क्या कहा कि शांत होने के बाद, अर्थात थकान को दूर कर लेने के बाद आपको मम अपि एकस्मिन अनायासे कर्मणि, मेरा जो एक अनायास साध्य कार्य है उस कर्म में, उस काम में आपको सहायेन भवितव्यम, मेरा सहायक होना पड़ेगा, अर्थात उस काम में आपको मेरी सहायता करनी पड़ेगी। तो राजा यत्र वक्ष्यामि, तो राजा कह रहा है तो क्या यहाँ पर मुझे लड्डू खाने के काम में आपको मदद करनी पड़ेगी, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। कह को अत्र भो, अर्थात जिस कार्य के लिए मैं कहूँगा या राजा कह रहा है वो आपको करनी पड़ेगी। तो विदूषक ने जब ये कहा ना कि किम मोदकम खादि कायाना कायाम, क्या लड्डू खाने का काम है जिसमें मुझे आपकी सहायता करनी पड़ेगी, तेन सुग्रहित क्षण, तो ये तो बहुत ही अच्छा क्षण है, ये बहुत ही अच्छा समय है, अवसर है मेरे लिए। तो राजा कह रहा है कि नहीं, यत्र वक्ष्यामि, जिस कार्य के लिए मैं आपको कहूँगा वह बात आपको करनी पड़ेगी। तो क को अत्र भो, तो यहाँ कौन है, प्रविश्य है, प्रवेश करके दौवारिक, दौवारिक कह रहा है प्रणम्य है, प्रणाम करके आज्ञापयतु भर्ता, हे स्वामी आप मुझे आज्ञा दीजिए। हे राजा रैवतक, राजा कह रहा है रैवतक नामक जो सेनापति तावद आहूयताम, जो सेनापति है आप उसको बुला लीजिए। दौवारिक, तो दौवारिक कह रहा है तथा उसी प्रकार से, अर्थात सेनापति को मैं बुला लेता हूँ। इति निष्क्रम्य सेनापतिना सह पुनः प्रविश्य, ऐसा कह करके और सेनापति निकल करके और फिर पुनः से सेनापति के साथ वह प्रवेश करता है। तो कौन प्रवेश करता है? दौवारिक प्रवेश करता है। एषः आज्ञावचनो उत्कंठो भर्ता इतो दत्त दृष्टिर एव तिष्ठति। तो क्या कह रहा है कि तथा जैसी आपकी आज्ञा है, एषः आज्ञावचनो उत्कंठो, ये जो महाराज की आज्ञा देने के लिए उत्सुक होकर इधर ही में इतो दृष्टिर एव तिष्ठति, इधर ही दृष्टि लगाए हुए बैठे हैं, उनके लिए मैं उपसर्पतु सर उपसर्पतु आर्य है, तो आर्य आप समीप में चले जाइए।
तो वो क्या कह रहा है द्वारिक, दौवारिक कि जैसी महाराज ने आज्ञा दी ऐसा कह करके वो निकल जाता है और सेनापति के साथ फिर से प्रवेश करता है और कह रहा है कि ये महाराज आज्ञा देने के लिए उत्सुक होकर इधर ही दृष्टि लगाए हुए बैठे हैं, इसलिए उपसर्पतु आर्य, आर्य के समीप जाना चाहिए। तो सेनापति राजा नाम अवलोक्य, राजा को देख करके कह रहा है कि दत्त दृष्ट दोषापि स्वामिनी मृग्या केवलम गुण एव संवृत्ता। तो क्या कह रहा है कि सेनापति यद्यपि दृष्ट दोषापि स्वामिनी मृग्या, जो मृग्या में अनेक दृष्टो दोषापि, अनेक क्या हैं, दोष देखे जाते हैं, लेकिन केवलम गुण एव संवृत्ता। तो यहाँ महाराज ने उस विषय में केवल गुण ही देखे हैं। तथा ही देवः, क्योंकि हे देव आप कैसे हैं, वो कह रहा है क्योंकि सेनापति ने क्या कहा, अनवरत धनुर्ज्यास्फालन क्रूर पूर्वम रवि किरण सहिष्णु स्वेद स्वेदलेशेर भिन्नम अपर अपचितमपि गात्रम व्यायतत्वाद लक्ष्यम गिरिचर इव नागः प्रणसारम बिभर्ति। तो सेनापति ने क्या जवाब दिया, ये अन्वय देखो बच्चों। गिरिचर नागः इव देवः अनवरत धनुर्ज्यास्फालन क्रूर पूर्वम रवि किरण सहिष्णु स्वेदलेशे अभिन्नम अपचितम अपि व्यायतत्वात् अलक्ष्यम प्राणसारम गात्रम बिभर्ति। तो उसने क्या कहा है सेनापति ने, देखिए, गिरिचर पर्वतों पर विचरण करने वाला कौन है, नागः, उस हाथी के समान ये कौन है, देव, ये जो हमारे महाराज हैं, दुष्यंत हैं, वो कैसे हैं? तो क्या है, अनवरत धनुर्ज्यास्फालन क्रूर पूर्वम। तो लगातार ही, अनवरत यानी लगातार ही, हमेशा ही क्या करने से, धनुर्ज्यास्फालन, धनुष की जो प्रत्यंचा है उसको खींचने के कारण, पूर्वम, जिनका पूर्व भाग कैसा हो गया था, क्रूर, कठोर हो गया था, वे रवि किरण सहिष्णु, सूर्य की किरणों को सहन करने वाला, स्वेदलेशे, और जो पसीने के बूंदों से अभिन्नम रहित था, अपचितम परिश्रम से क्षीण या दुबला पतला अपि भी व्यायत्वात् विशाल और दृढ़ होने के बावजूद भी अलक्ष्यम कैसा था, दुर्बल दिखाई नहीं देने वाला था। प्राणसारम ऐसा प्राण शक्ति से संपन्न शरीर को, गात्रम यानी शरीर को बिभर्ति धारण कर रहा है। तो ये किसके लिए आया है बच्चों? वापस अर्थ देख लीजिए एक बार। गिरिचरः ऐसा पर्वतों पर चर यानी विचरण करने वाला कौन? नाग, हाथी के समान, इव यानी समान। कौन है ये? हमारे महाराज दुष्यंत हैं, जो कैसे हैं? अनवरत, लगातार ही, हमेशा ही क्या करते हैं? धनुर्ज्यास्फालन, धनुष की प्रत्यंचा को खींचने के कारण पूर्वम क्रूर, जिनका पूर्व भाग कैसा हो गया था? कठोर हो गया था। और जो कैसे हैं? रवि किरण सहिष्णु, सूर्य की किरणों को सहन करने वाले हैं। स्वेद लेशे अभिन्नम, और जिनके पसीने की बूंदें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही थी, जो उनसे पसीने की बूंदों से रहित थे। अपचितम, और जो परिश्रम से क्षीण हुए या दुबले पतले हुए भी कैसे थे? व्यायत्वात्, विशाल और दृढ़ होने के कारण अलक्ष्यम, दुर्बल नहीं दिखाई दे रहे थे। ऐसे प्राणसारम गात्रम, प्राण शक्ति से संपन्न अपने गात्र यानी शरीर को बिभर्ति धारण कर रखे थे। तो यहाँ पर देखो बच्चों क्या कह रहे हैं कि हमेशा जो ज़्यादातर धनुष की प्रत्यंचा को राजा दुष्यंत खींचते रहते, इसलिए उनका अग्रभाग कैसा हो गया था? कठोर हो गया था और सूर्य किरणों की गर्मी को सहन करने वाला हो गया था और परिश्रम करने से क्रश हो गया था। फिर भी कैसा था? विशाल एवं दृढ़ होने से दुर्बल जैसा नहीं लगता था। बलिष्ठ शरीर कैसे, किससे होता है? शिकार से ही हुआ करता है, इसलिए राजा के लिए शिकार खेलने को गुणकारी बताया गया है। और यहाँ पर अनवरत या इत्यादि विशेषणों से राजा के शरीर का दिव्यास्त्र सहन करने योग्य अर्थ भी ध्वनित हुआ है।
रवि किरण सहिष्णु से दुख सहिष्णुत्व, श्रमशीलत्व आदि की व्यंजना हुई है। गिरिचरह नाग से राजा की स्वतंत्रता एवं बलिष्ठता का द्योतन किया गया है। इसमें राजा के लिए प्रयुक्त सभी विशेषण पर्वतचारी गज के पक्ष में भी लिए जा सकते हैं। जो पर्वतों पर विचरण करने वाला गज है उसका भी समानता राजा से की गई है। तो गज के पक्ष में, हाथी के पक्ष में अनवरत धनुर्जा का अर्थ है प्रियाल द्रुम की भूमि में आस्फालन से जिसके शरीर का पूर्व भाग कठोर हो गया है और जो आतप को सहन करने वाला हो गया है और पसीने से रहित हो गया है। अरण्यवासी होने से जिसका दुर्बल शरीर भी दुबला नहीं दिखाई दे रहा है, अर्थात जो विशालकाय अत्यंत बलिष्ठ है, वह शक्तिशाली शरीर को धारण कर रखा है। तो यहाँ पर जो साभिप्राय विशेषणों का प्रयोग होने से परिकर अलंकार का प्रयोग किया गया है और गिरिचरः इव नागः मतलब।